कि हलो गाज वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज की वीडियो लेक्ट में अपने बात करेंगे पुष्पी पौधों में लाएंगे जनल किस परकार होता है ठीक है उसका ये पार्ट टू है पार्ट बन आपने देख लिया होगा पार्ट बन में अपने पुष्पी सनचना क के बारे में जाना था और नर भाग में किस प्रकार से नरी उमक का निर्माड होता है प्राकुष के अंदर वह सब कुछ पढ़ लिया था अगर वहागा आपने नहीं देखा तो पार्ट बन पहले देखी उसके बाद इससे देखना राइट तो सबसे पहले हम जानते हैं के रूप में पाई जाने वाली सनचना को जायां कहते हैं यानि कि यह पुस्क के अंदर मादा भाग होता है ठीक है उसे हम जायां कहते हैं तथा जायां के प्रतिक भाग को इस्त्री केसर कहा जाता है ठीक है उसके एक भाग के लिए हम इत्त्री केसर बोलते हैं तो यह एक पराग कड़ अंदर बीजांड के अंदर परविश करता है, इसे पराग नलका बोलते हैं, ये भी उसकी समर्चना में पड़ लिये थे, ठीक है, जयांग के मुक्ष तीन भाग होते हैं, बरतिकाग्र और बरतिका और अंडास है, एक्जाम में पूछे भी जाती हैं, जयांग क समर्चना है, इसे बीजांड बोलते हैं, इसके उपर वाला ये भाय आवरण, इस वाली समर्चना के लिए भाय आवरण बोलते हैं, और ये वाला जो अंदर वाला आवरण है, इसे बोलते हैं अंता आवरण, ठीक है, और इसी के अंदर, बीजांड के अंदर, ये का है ठीक है जो उपर वाले भाग के लिए निवाग बोला जाता है इसके नीचे अंड कोशिका रोकिया हो यह बिजांड द्वार है यानि कि जो अपूर भाग होता है आवरण का जो अपूर भाग होता है उसे हम बिजांड द्वार बोलते हैं बिजांड द्वार के अबुज इस वाले भाग के लिए जहां पर यह आवरंड जुड़ता है ठीक है अंड वीजांड जुड़ा होता है जिस जगह से जुड़ा होता है अंड कोशका से अंडासा से जिस जगह जुड़ा होता है उसे हम बोलते हैं वीजांड ब्रंत ठीक है जो अंडासा से वीजांड जिस ज जगए पर जुड़ा होता है उसे हम बोलते हैं बीजांड ब्रंट ठीक है यह इसके कुछ वह इस तरी कैसे की समचना इसके में में भाग हैं और यहां पर जो तीन कोशकाइं देख रही इने इन दो कोशिकाओं के लिए इधर वाली इधर वाली यह दोनों साइडों वाली कोशका कहा जाता है और यह बीच में एक खोशिका है यह वाली इसके लिए बोलते हैं अंड कोशका इस ही के अंदर मादा युकमक का नर्मार होता है शर्आ एक एक के बारे में जानेंगे दीरे दीरे अंड और आसमें बीजांड ब garments द्वारा जुड़ा होता है इस जगर प ब्रंद से जुड़ा होता है उसके बाद है हमारा विजांड में दो आबरन होते हैं एक तो भाय आबरन दूसरा होता अंता आबरन विजांड में कितने आबरन है दो आबरन एक जो भाय भार वाला हिस्सा है इसे हम भाय आबरन बोलेंग इसके अंदर यो आबरन है इस वाले क तो इसे हम क्या बोलेंगे बिजांड दौर तो इस जगह के लिए बात करेंगे निभाग के बारे में बिजांड दौर के विपरीत वाले भाग को निभाग कहते हैं बिजांड दौर यहवाला है इसका विपरीत भाग कौन सा यह है यानि कि इसका वोजिट भाग इसे बोलेंग हम निभाग ठीक है अब इसके बाद जानेंगे जाने। इस वाले हिस्से के लिए हम बीजांड काय बोलते हैं जो अंदर का है इसके अंदर ये बीजांड काय है ठीक है बीजांड का मद्ध भाग बीजांड काय कहलाता है ठीक है ये बीजांड है ये पूरा बीजांड है बीजांड काय जो बीच वाला भाग है उसे बोलते हैं बीज या के लिए ही आन्दर मादा इवमक का निर माड़ कहले इस फ़ाँ के अंदर मादा इवमक का निर्माड होना इस के वाग के अंदर बीजन्ड काय के अंदर जो बीजन्ड काय है इसके अंदर एक अदा इस्तरिय कोशिका पाई जाती है इसके अंदर एक अदा इस्तरिय कोशिका पाई जाती है ठीक है ये कोशिका विवाज़त होकर दो कोशिकाओं का निर्मार करती है अदा इस्तरिय कोशिकाओं का निर्मार क करेगी वितिये कोशिका वितिये कोशिका और विजानु जनन कोशिका ठीक है तो ये दो कोशिकाओं का निर्माद होता है वितिये कोशिका वितिये कोशिका में कोई परवरतन नहीं होता है अब हमारी नेश्ट है विजानु जनन कोशिका उसके वाद है विजानु जनन कोशिक बिना विवाजन की मात्र कोशिका की तरह कारे करने लगती है उससे पहले डाइग्राम था उसमें थी ठीक है मात्र कोशिका मात्र कोशिका में अर्सूत्री विवाजन होता है अर्सूत्री विवाजन के द्वारा एक कोश्का विवाजित हो करके चार कोश्का बना लेती है इन कि मादा जनन में एन होंगे और और नर नर युगमक में भी एन गुलसूत रोंगे ठीक है तो एन मिलकर किते हो जाएंगे टू एन यह बनेगा तो टू एन गुलसूत किया वसकता होगी राइट तो जो मात्र कोशिका अए वह अधाय गर कितनी कोश्का बना लेती है चार कोश्का है ठीक है इन में तीन कोशिकाएं नस्ट हो जाती है इन में से तीन कोशिकाएं क्या होंगी नस्ट हो जाएंगी राइट केवल एक कोशका क्रिया सील रहती है एक विवाजन के दारा दो कोशकाओं का निरमाण करता है ये बड़ा होगा धीर धीरे बिद्धी करकर के और दो कोशिकाओं का निर्माल करेगा ठीक है ये दो भागों में बट जाएगा ठीक फुना समसूत्री विवाजन होता है एक कोशिका दो कोशिका बना लेती है फिर से इसमें समसूत्री विवाजन होगा एक कोशिका क्या गरेगी दो दो कोशिका बना लेगी ठीक है बना लेती फिर समसूत्री विवाजन होता है अर्थात चार कोशिकाओं से अन आठ कोशिकाओं का निर्मान होता है फिर से इसके अंदर समसूत्री विवाजन होगा ये चार कोशिकाओं क्या करेंगी आठ कोशिकाओं बना लेती है ठीक है इसे हम ब्रोण कहते हैं अब पढ़ते हैं दुतियकेंद्रक जो निवाग की तरफ से एक कोश्का मद में आती है इसे बोलते हैं उपर वाले भाग के लिए निवाग ठीक है तो निवाग में इधर चार कोश्क आए थी तो ये कोश्का इधर से और एक कोश्का बीजानद्वार से की तरफ से बीच में आ जाती है ठीक है इस तरह से बीच में या मद में आती है तो इनसे दुतियक केंद्रक का निर्माण होता है तो इसे हम बोलते हैं दुतियक केंद्रक ठीक है प्रतिमुक कोशिका निवाग की तरफ से विवस्तित निवाग की तरफ निवाग का मतलब उपर की तरफ जो विवस्तित तीन कोशिका है इस तरह से विवस्तित हो जाती है इन्हें हम बोलते हैं प्रतिमुक कोशिका ठीक है प्रतिमुक कोशिका के बारे में पढ़ रहे हैं न निवाग की तरफ जो तीन कोशिकां विवस्तित होती हैं, उनके लिए हम प्रतिमुक कोशिका कहते हैं, उसके बाद है साइक कोशिका, जो नीचे में, बीजानदवार की तरफ से तीन कोशिकां हैं, जो नीचे साइड में विवस्तित हो जाती हैं, ठीक है, बीजानदवार की तो इनमें से जो साइड वाली किनारों वाली दो कोशिका हैं इन्हें हम साइड कोशिका कहा जाता है ठीक है जो साइड किनारों पर एक ये वाली और एक ये वाली इन्हें साइड कोशिका कहते हैं ठीक है साय कोशिका बीजानदवार की तरफ तीन कोशिकाएं विवस्तित होती हैं यह तीन कोशिकाएं हैं यह बीजानदवार की तरफ विवस्तित होती हैं जिनमें मद्द में इस्तित एक कोशिका को छोण कर से इस दो कोशिकाओं को साय कोशिका कहा जाता है मद्द में यानि की कोशिका के बीच में इस्तित कोशिका को अंड कोशिका कहते हैं इसे ही इसमें ही अग्मक कहा जाता है ठीक है इसे ही युगमक कहा जाता है इसमें ही मादा युगमक का निर्माड होता है ठीक है मादा युगमक का निर्माड इसमें ही होता है ठीक है एक भृून कोश में आठ केंदरक साथ कोशी कोशिकाएं पाई जाती है इसमें आठ केंदरक होते है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 के न्दर कोशिका के समें कितनी होगई? 8 और इसमें कोशिकाएं कितनी है? 7, कैसे? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 और इसके लिए हम पढ़ते हैं 1 कोशिका ठीक है? तो कितनी होगई? 3, 3, 6 और 1, 7 7 कोशिकाएं पाए जाती है? एक भुनूर कोस में और आठ केंद्रक पाए जाते हैं कुष्टन पूंचा जाता है एक भुनूर कोस के अंदर कितने केंद्रक पाए जाते हैं और कितनी कोसिका हैं तो आठ आठ कोसिकाइं पाई जाती है साथ और केंद्रक होते हैं आठ इससे कॉंट करते हैं 1 2 3 4 5 6 6 7 कोसिकाए कितनी हो गई साथ केंद्रक कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 8 केंद्रक साथ कोसिकाएं खीक है तो यह मतलब यहीं पर समापत होता है और सेस्ट बचा हुआ पार्ट हम भागतीन में कवर करेंगे तो हम आसा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक करें और चैनल परस्टाइम बिजिट करने तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बैल आइकन को भी हिट करें जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे विल्कुल टाइम पर तो धन्यवाद करेंच